Class 9 science से हमने शुरू किया था Life Processes In Living Organism, जिसका आज हम देखने वाले हैं लेक्चर नंबर 3। लेक्चर 1 और 2 ऑलरेडी हो चुका है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आज हम कवर करेंगे वो सारी चीजें जो पेज नंबर 168 टू 170 पे लिखी हुई है। So let's get started. Students, इस चैनल पे मैं और भी चैप्टर्स कवर कर चुका हूं, जो भी आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है, इन सारे चैप्टर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। My name is Shubham Jha, an EducatorByChoice, memory coach and creative learner, and हाँ, तुम सबका प्यारा भाई। मेरे प्यारे सुपर लर्नर्स, इन सारे चैप्टर के जो नोट्स है हमारे इस टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब हम सीधा शुरू करते हैं आज का लेक्चर, जिसमें हम कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन को बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं। फॉर ह्यूमंस नहीं, फॉर प्लांट्स। चलिए अच्छे से पढ़ते हैं, आराम से एक एक चीज करके। तो जो इंसान होते हैं उनके अंदर बहुत सारे लाइफ प्रोसेस कंटिन्यूअसली चल रहा होता है, जैसे तुम्हारा ब्रेन काम कर रहा है, तुम्हारा सर्कुलेटरी सिस्टम, तुम्हारा नर्वस सिस्टम, इसके अलावा तुम्हारा डाइजेस्टिव सिस्टम, ऐसे बहुत सारे सिस्टम कंटिन्यूअसली काम कर रहे होते हैं। इसको कुछ ऐसे लिखा है किताब में, several different organ system function in multicellular organism. Multicellular organism में बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम काम कर रहे होते हैं। ऑर्गन सिस्टम से मतलब था digestive system, nervous system etcetera. देखो, हम ह्यूमंस <clears throat> अलग अलग काम करते हैं, जैसे हम चल रहे होते हैं, दौड़ रहे होते हैं, खा रहे होते हैं, सोच रहे होते हैं, किसी को पढ़ा रहे होते हैं मेरी तरह। तो लाइफ गोज ऑन स्मूथली, लाइफ जो है वो बहुत स्मूथली चलेगा if there is coordination between the organ systems और ऑर्गन्स। अगर ऑर्गन सिस्टम में और ऑर्गन में कोऑर्डिनेशन रहेगा तो लाइफ बड़ा स्मूथ चलेगी, ठीक है। And there stimuli in the surrounding. ये स्टिमुलुलुल क्या लिखा है और क्या ये सही स्पेलिंग है? ये सही है, बट एक छोटा आई पीछे एल की तरह लग रहा है। कोई बात नहीं, मैं तुम्हें समझाता हूं। मेरे पास ना एक ओपी कहानी है तुम लोगों के लिए, उस ओपी कहानी से तुम्हें सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। तो एक बार एक वीराने से जंगल में नोबिता जाता है, क्योंकि वो हाइड एंड सीक खेल रहा होता है, और उस जंगल में उतर करके दौड़ दौड़ के जाता, बोलता है मैं पेड़ के पीछे छुप जाऊंगा। अभी इस समय पे जो हमारा नोबिता है, इसकी जो लंग्स है, इसके जो हार्ट है, ये सारे सही से काम कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि नोबिता का हार्ट अटैक होने वाला है। ध्यान से सुनो, अच्छा वहां पे प्रकट होते हैं एक नाग देवता। अब ये देख करके ऑफकोर्स हमारे फट्टू नोबिता की फट जाएगी, और हमारा जो नोबिता है वो एक तो रो सकता है या तो भाग सकता है, लेकिन अब वो रोएगा या वो भागेगा, फाइट और फ्लाइट, ये डिपेंड करता है। फाइट और फ्लाइट तो लड़ाई तो नहीं हो रही है, राइट? तो अब वो रोएगा या भागेगा ये डिपेंड करता है एक सिचुएशन के ऊपर, जिसके बारे में अभी मैं आपके साथ बात करने वाला हूं। तो कहानी में क्या होगा ये तो बात की बात है, लेकिन यहां पे जो सांप है वो क्या है? तो अभी जो थोड़ी देर पहले हमने एक वर्ड पढ़ा था stimulus, the snake is stimulus for him. अब तुम बोलोगे ये स्टिमुलस का मतलब क्या होता है भैया? तो स्टिमुलस का मतलब होता है Stimulus is any change in the external environment, मतलब कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, जो आसपास में जो एनवायरनमेंट है उसमें अगर कोई भी चेंज हुआ है तो उसको स्टिमुलस कहते हैं। अब ये जो स्टिमुलस है वो ट्रिगर करेगा नोबिता को, और this stimulus reacts and his lungs breathe faster. अब वो क्योंकि डर गया तो उसके लंग्स फास्टर ब्रीथ करेंगे, उसकी हार्ट बीट इंक्रीज हो जाएगी, ज्यादा ब्लड पंप होगा। अब ऐसे में दो चीजों की सख्त आवश्यकता है, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, और यहां पे कोई गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तुम समझो, जब ये बेचारा डर चुका है और इसको भागना है, इस समय में इसके ब्रेन में सर्कुलेशन बढ़ना चाहिए। इसकी ब्रेन सिग्नल भेजेगी इसके बाकी ऑर्गन्स को कि भैया अब भागना है, यहां पे खतरा है। इसके पांव तक सिग्नल जाएगा, इसकी बॉडी तक सिग्नल जाएगा, हाथों तक सिग्नल जाएगा, लंग्स तक सिग्नल जाएगा कि ज्यादा ब्लड, हार्ट तक सिग्नल जाएगा कि ज्यादा ब्लड पंप करो, लंग्स तक सिग्नल जाएगा कि ज्यादा ऑक्सीजन लाओ, ब्रीथिंग फास्ट हो जाएगी और ये दौड़ना शुरू करेगा। अब ये सारे के सारे प्रोसेस एक कंट्रोल्ड मैनर में होना चाहिए और सारे ऑर्गन्स के बीच में एक कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो हम कहते हैं कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन अचीव हो चुका है और माइट बी नोबिता बच जाए। अगर नोबिता नहीं भी बचेगा तो उसको बचाने के लिए डोरेमोन है और तुमको पढ़ाने के लिए मैं हूं। तो सारे चैप्टर्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर के पढ़ लेना और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, हमें सब्सक्राइबर काउंट बढ़ानी है क्योंकि हमें हमारी फैमिली बड़ी करनी है। आगे बढ़ते हैं, स्टिमुलस इस वर्ड को थोड़ा और अच्छे से समझते हैं। तो धूप था और धूप में था हमारा बंटू। हमारे बंटू को गर्मी लगने लगी और पसीना छूट रहा है। अभी यहां पे जो चेंज है एनवायरनमेंट में वो है हीट। तो जो स्टिमुलस है वो हीट है और इसके प्रति जो रिस्पॉन्स है वो है स्वेटिंग। मतलब नोबिता नहीं, नोबिता नहीं, बंटू, बंटू की स्वेटिंग होने लगी। एक और एग्जांपल लेते हैं, हमारा बंटू बूढ़ा हो चुका और कांप रहा है। बंटू कौन है तुम्हें नहीं पता? अरे बंटू मेरा जिगर का टुकड़ा। चलिए आगे बढ़ता है। तो बंटू कांप रहा है, तो यहाँ पे जो स्टिमुलस है, एनवायरनमेंट में जो चेंज है वो है कोल्ड और जो रिस्पॉन्स है वो है शिवरिंग। अब यहाँ पे ध्यान से सुनना ये वाले लाइन को। Stimulus is any change in the external environment, ये तुम्हें पता है। And all organisms को रिस्पॉन्ड टू द स्टिमुलस, सारे ऑर्गेनिज्म को स्टिमुलस के प्रति रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा। शायद पसीना आएगा, डर लगेगा, लंग्स ज्यादा ऑक्सीजन, लंग्स ज्यादा ऑक्सीजन की डिमांड करेंगे या फिर हार्ट बीट बढ़ जाएगा, जो भी हो डिपेंड करता है स्टिमुलस पे। For every stimulus there is a different response, हर एक स्टिमुलस के लिए अलग अलग प्रकार का रिस्पॉन्स होता है। Is it clear to you all? Video के एंड में मैंने बहुत ही एक्साइटिंग चीज के बारे में बताया, उसको जरूर देख लेना। आगे बढ़ते हैं। अभी कंट्रोल को भैया मैं कैसे डिफाइन करूंगा? तो कंट्रोल को हम डिफाइन करते हैं, control refers to the systematic regulation of various activity. अगर जो भी एक्टिविटी बॉडी में हो रही है, अगर वो एक सिस्टमिक मैनर में हो रहा है तो उसको हम कहते हैं कंट्रोल। ओके, अगर सिस्टमिक मैनर में हो रहा है, इससे हम एग्जांपल लेके समझते हैं। जैसे हमारा नोबिता था, हमारा नोबिता ने सांप देखा, अब सांप उसकी आंख देखेंगे, जब इसके आंख देखेंगे तो आंख को क्या करना है, सिग्नल भेजना है ब्रेन तक, भैया सांप है, खतरा है, जाके उसकी पी तो नहीं लेनी है, भागना है वहां से, ठीक है। ब्रेन क्या करेगा, बाकी बॉडी पार्ट तक सिग्नल भेजेगा और बाकी बॉडी पार्ट अकॉर्डिंगली काम करेंगे। तो ये हो गया systematic regulation of various activity. अब कोऑर्डिनेशन मतलब क्या होता है? कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है, coordination means the orderly execution of activities. चीजें ऑर्डरली होनी चाहिए। आंख पहले देखेगा, ब्रेन तक सिग्नल जाएगा, ब्रेन बाकी बॉडी तक भेजेगा, हार्ट बीट बढ़ेगा, ऑक्सीजन का डिमांड लंग्स में बढ़ेगा, फिर पांव तक सिग्नल जाएगा, फिर वो भागेगा। ऑर्डरली एग्जीक्यूशन, समझ रहे हो? अब तुम्हें ये सिस्टमेटिक और ये ऑर्डरली देख करके एक सा लगेगा, लेकिन दोनों अलग है। कंट्रोल मतलब कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन मतलब एक के बाद एक के बाद एक, तालमेल, सिंपली, ठीक है, तालमेल होना चाहिए चीजों के बीच में, दैट इज कोऑर्डिनेशन। अगर इसके बीच में कोई भी गड़बड़ होगा तो सामने वाला बेहोश होकर गिर सकता है या सामने वाला खतरे में जा सकता है। ये तुम्हारे किताब के शब्द है, मेरे नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक इंसान को अगर कुशल मंगल जीवन बिताना है तो control and coordination are required for proper growth and development of an organism. अगर एक ऑर्गेनिज्म को प्रॉपरली ग्रो करना है या डेवलप करना है तो उसके बॉडी में कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का होना अति आवश्यक है। इसी बात पे कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन पे कुछ क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, if stimulus is heat then the response is dash. आपको नीचे कमेंट्स में आंसर बताना है। If stimulus is dash then the response is shivering, तुम्हें नीचे कमेंट में आंसर बताना है। For every stimulus there is a dash response, same different, तुम्हें कमेंट में नीचे आंसर्स बताने हैं। यहां तक सब क्लियर है? अब एक अमेजिंग सा चीज को समझने की कोशिश करते हैं, होमियोस्टेसिस। तुम्हारी किताब में यह भी है। होमियोस्टेसिस मतलब क्या होता है, अभी बात को समझो। The concentration of water, enzyme and temperature inside the body always remains constant. इसको हमेशा कांस्टेंट रहना है, मतलब जो एंजाइम है या फिर तुम्हारे बॉडी का जो पानी है, एंजाइम मतलब हार्मोन्स है, इनको हमेशा कांस्टेंट रखना जरूरी है। अब तुम बोलोगे कि भैया अगर ये कांस्टेंट नहीं रहता तो क्या करोगा, मैं तुम्हें एक एग्जांपल लेके बताता हूं। तो ये हम कुछ एग्जांपल लेते हैं रैंडम सा। तो ये एक बच्चा है और ये बच्चे को suppose a boy has to maintain 500 of water, uh, 500 ml of water constant in his body. अब उसको 500 ml वाटर अपने बॉडी में कॉन्स्टेंटली मेंटेन करना है। ऑफ कोर्स तो उसने पानी पिया है, 500 ml है अभी। अब ये बच्चा थोड़ा सा मेहनत करता है, ओ हुड़ हुड़ दबंग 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 मेहनत करता है, ठीक है, मुक्केबाज बन जाता है। When the boy works, the concentration of the water decreases due to sweat and becomes 300 ml. बच्चे ने काम किया तो उसका कंसंट्रेशन कम हो जाएगा और वो 300 ml हो जाता है, मतलब 200 ml की कमी है। अब इसको फुलफिल करने के लिए उसको प्यास लगेगा गले में और वो पानी पिएगा। जब वो पानी पिएगा then the boy drinks water but he drinks around 350 ml। अब वो नाप जोख के थोड़ी पानी पिएगा, तो वो 350 ml पानी पी लेता है। अब जब वो 350 ml पानी पी लेगा उसके बाद क्या होगा, पहले से उसके बॉडी में 300 था क्योंकि 200 ml जल चुका है और 350 ml उसने पी लिया, तो अब उसके बॉडी में 650 ml वाटर हो गया। मतलब 500 ml की जरूरत थी लेकिन 650 ml हो गया, मतलब 150 ml पानी ज्यादा है। ओ माय गॉड, कांस्टेंट मेंटेन करना है। अब देखो इसके लिए ये बच्चे का क्या होगा, इसके बॉडी में 500 एमएल पानी चाहिए था तो ये बच्चा जाएगा तो सूस हो जाएगा और पानी निकाल देगा। तो क्या करेगा ये एक्सेस जो वाटर था 150 ml, 150 ml जो एक्सेस वाटर था उसको यूरिनेट कर देगा, उसको अर्ज टू यूरिनेशन होगा और वो जाके सुसु कर लेगा, सुसु पट्टी जो भी करना है कर लेगा वो, ठीक है। फिर हमारे बॉडी में एक कांस्टेंट वाटर लेवल मेंटेन हो जाएगा। कुछ क्वेश्चंस पूछता हूं इससे related, what is the body doing, body क्या कर रहा है? Maintaining the state of equilibrium, body constant maintain करने की कोशिश कर रहा है। Question number 2, who maintains the steady state, कौन मेंटेन कर रहा है? Different system of an organ, अलग अलग, गला थर्स्ट लगा रहा था, ठीक है, पसीने से पानी बाहर निकल रहा था, सुसु से पानी बाहर निकल रहा है, गले से पी रहा है, डिफरेंट ऑर्गन्स, सही है ना, डिफरेंट सिस्टम्स। अगला question, what is why it is maintaining steady state, क्यों मेंटेन कर रहा है? फॉर ऑप्टिमल फंक्शनिंग, बॉडी सही से चलने के लिए ये मेंटेन करना जरूरी है। और आखिरी question, how does it maintain the steady state, कैसे मेंटेन कर रहा है? बाय प्रॉपर कोऑर्डिनेशन। प्यास लगा, पानी पिया, सुसु लगा, गया, वर्कआउट किया, प्रॉपर कोऑर्डिनेशन चल रहा है चीजों के बीच में, इस तरीके से मेंटेन किया जा रहा है, एम आई राइट? अभी देखो इन सब चीजों को अगर मुझे एक लाइन में समझाना हो, एक डेफिनेशन के रूप में समझाना हो, तो आता है होम्योस्टेसिस का definition, the maintenance of a state of equilibrium. State of equilibrium को मेंटेन करने के लिए, जो यहां पे हमने पढ़ा था ना स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम, ठीक है, by different systems of an organism, जो यहां पे हमने पढ़ा था different system of an organism, ठीक है, of an organism for its optimal functioning because of proper coordination is called as homeostasis. फिर से एक बार, the maintenance of state of equilibrium, equilibrium को मेंटेन करने के लिए, कांस्टेंट को मेंटेन करने के लिए अलग अलग सिस्टम एक ऑर्गेनिज्म का ऑप्टिमल फंक्शनिंग करता है, मतलब जितनी उसकी जरूरत है उतना फंक्शन करना ही करना है उसको, ठीक है, बिकॉज ऑफ प्रॉपर कोऑर्डिनेशन। उतना फंक्शन क्यों कर रहा है? क्योंकि वो प्रॉपर कोऑर्डिनेशन में चल रहा है, उसी को हम होम्योस्टेसिस कहते हैं। सिंपल, ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसको लिख लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं। Control and coordination in plant, animals वाला हम अगले वीडियो में सीखेंगे, अगले लेक्चर में। अभी हम control and coordination in plants देख लेते हैं। तो बोलोगे भैया पेड़ को भी कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन चाहिए, मैं कहूंगा हाँ। तो बोलोगे भैया कैसे? एग्जाम्पल, प्लांट जो है ना वो ग्रोथ दिखाता है। छोटे से पेड़ को कैसे समझ में आता है कि इसको ऊपर की तरफ जाना है? समझ रहे हो तुम? एक छोटे से पेड़ को कैसे समझ आता है? अब जब एक बीज होता है, उस बीज को कैसे समझ में आता है कि जब तक मैं दुकान में पड़ा हूं मुझे बड़ा नहीं होना है, लेकिन जैसे मैं जमीन के अंदर जाऊंगा मुझे पानी खाना मिलेगा तो मुझे एक बीज को ये कैसे समझ में आता है कि उसको बड़ा होना है? आप समझ रहे हो, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होगा शायद, कोई ना कोई कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन तो चाहिए। एक बर्ड को कैसे समझ में आता है कि उसको फूल बनना है, और एक फूल आखिर आता कैसे है, पेड़ को कैसे समझ में आता है कि अब मुझे फूल निकालना है? आप समझ रहे हो मेरी बात? फ्रूट सीजनल होते हैं, समझ में आ रहा है तुम्हें? कुछ कुछ फ्रूट सीजनल होता है, तो ये फ्रूट सीजनल कैसे होते हैं, उनको कैसे पता चलता है कि इसी महीने में आना है, इसी सीजन में आना है, रेनी सीजन में आना है, विंटर सीजन में आना है? तो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होगा। ये जो लीव्स जो सूख जाते हैं, ठीक है, shedding of leaves, falling of leaves, ये क्यों होता है? पेड़ को कैसा समझ में आता है कि ये जो मेरे पत्ते सूख गए मुझे उसी को गिराना है, हरे पत्तों को नहीं गिराना है? और जो पेड़ होता है वो सूरज के प्रति क्यों ग्रो होता है? मतलब ये सनफ्लावर है, ये धूप को देख देख के ऐसे मुड़ता क्यों है? क्वेश्चन बहुत सही है। एक रूट जो होता है उसको समझ कैसे आता है कि नीचे पानी है और मुझे नीचे की तरफ ग्रो करना है, पॉइंट है ना। और ये जो मिमोसा प्लांट होता है, ये तो बड़ा ही सही एग्जांपल है। इसको जैसे तुम छूते हो, छुई हुई, तो ये ऐसे सिकुड़ जाता है, श्रिंक हो जाता है। इसको कैसे समझ में आता है कि किसी ने मुझे टच किया है और अब मुझे पूरा श्रिंक हो जाना है, फिर नॉर्मल हो जाता है टच थोड़ी देर बाद। ये सब होता कैसे है? एक बर्ड जो है, एक कली फूल कैसे बन जाती है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और बहुत सारे मूवमेंट्स होते हैं प्लांट में। मेरी बात सुनो, मैं क्या कह रहा हूं, प्लांट्स में मूवमेंट होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि प्लांट में लोकोमोशन होता है। लोकोमोशन मतलब होता है एक जगह से दूसरे जगह जाना। जैसे मैं हूं, ठीक है, और ये मैं उठा, हाय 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 हाय, पहली बार क्लास में शुभम सर उठ के लोकोमोशन। लेकिन जनाब अभी मैं बैठा हूं और मैं ये मूव कर रहा हूं, हे हे हे, ये है मूवमेंट। हाँ, मेरी डांस थोड़ी बहुत ही बेहुदा है, बट ठीक है। अब ये जो मूवमेंट्स होते हैं ना प्लांट में, ये बेसिकली दो से तीन प्रकार के हो सकते हैं। मैं बताता हूं, दो होते हैं एक्चुअली। एक होता है ग्रोथ रिलेटेड मूवमेंट और एक होता है नॉन ग्रोथ रिलेटेड मूवमेंट। भैया ये क्या होता है, भैया ये क्या होता है? ग्रोथ रिलेटेड मूवमेंट मतलब होता है जिसके कारण ग्रोथ हो रहा हो। नॉन ग्रोथ रिलेटेड मतलब होता है जिसके कारण कोई ग्रोथ नहीं हो रहा है। भैया एग्जांपल लो, अभी देखो पीछे हमने बहुत सारे एग्जांपल्स लिए, ठीक है। देखो अभी जैसे देखो, इसको मैं छू रहा हूं, इससे बढ़ थोड़ी रहा है, लॉन्ग टर्म में बढ़ नहीं रहा है ना। अब ये जो पेड़ ऐसे गोल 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 घूमते रहता है, इससे बड़ा थोड़ी हो जाता है, ये बस घूम रहा है, राइट। लेकिन वहीं पे ये जो ये बड है, ये खिल के बड़ा हो जाता है, ग्रोथ हो रहा है यहाँ पे, समझ रहे हो। एक सीड से पेड़ आ रहा है, ग्रोथ हो रहा है, ऊपर की तरफ ग्रोथ हो रहा है, नीचे जड़ ग्रो हो रहा है। तो दो टाइप के मूवमेंट होते हैं, growth related, non growth related. अच्छा, इसके अलावा एक तरीका और होता है, ट्रॉपिक मूवमेंट या फिर ट्रॉपिज्म। ट्रॉपिज्म का डेफिनेशन सुन लो पहले। It is the movement of plant in which the direction of movement is guided by the direction of external stimulus causing movement. Stimulus तुम्हें पता है, ठीक है। ट्रॉपिक मूवमेंट मतलब ये होता है कि डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट, जो मूवमेंट का डायरेक्शन होगा वो गाइडेड होगा डायरेक्शन ऑफ एक्सटर्नल स्टिमुलस द्वारा। मतलब मेरे इस गाल पे एक मच्छर ने काटा, मेरा हाथ गया था, ये ट्रॉपिक मूवमेंट है, समझ रहे हो। यहां पे काटा इसलिए यहां पे गया, एक्सटर्नल स्टिमुलस, यहां पे कुछ एक्सटर्नली चेंज हुआ इसलिए मेरा हाथ ये गया। अब बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? Tropic movement.
जो स्टिमुलस है उसका डायरेक्शन डिसाइड करेगा कि डायरेक्शन क्या होगा मूवमेंट का। इसके अलावा एक और होता है जो शायद तुम्हारे बुक में नहीं लिखा है, नेस्टिक मूवमेंट। नेस्टिक मूवमेंट इसका opposite. In this movement of plant in which is the movement of plant in which direction of movement, जो डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट है is not guided by the direction of any stimulus causing movement. Stimulus के कारण नहीं होगा, समझ रहे हो, डायरेक्शन ऑफ मोशन उसके कारण नहीं होगा। आसपास मच्छर घूम रहा था, मैं बोला इधर से इसको ऐसे पकड़ूँगा, समझ रहे हो। फूल को जब खिलना होता है वो सोच के थोड़ी खिलता है कि इस तरफ खिलूँगा या उस तरफ खिलूँगा, उस तरफ ज्यादा खिलूँगा, इस तरफ कम खिलूँगा। हाँ डेफिनेटली वो सूरज की रोशनी पर डिपेंड करता है, लेकिन मान लो अंधेरे में एक फूल खिल रहा है, ठीक है, नहीं तो आप बेसिकली नेस्टिक मूवमेंट मतलब direction is not, direction doesn't play an important role for the movement of the stimulus. हाँ, डायरेक्शन ऑफ द स्टिमुलस, राइट। इसको अच्छे से लिखो तुम्हें आराम से समझ में आ जाएगा। लेट्स मूव फर्दर। कुछ क्वेश्चन है, प्लांट मूव ड्यू टू, तो मैं इसका आंसर बताना नीचे कमेंट्स में। ट्रोपिज्म, जिसको अभी हमने डिफाइन किया था, जिसमें एक्सटर्नल स्टिमुलस का डायरेक्शन इंपॉर्टेंट होता है मूवमेंट के लिए। अब इसके कुछ प्रकार होते हैं, ट्रोपिज्म या फिर ट्रॉपिक मूवमेंट, दोनों एक ही है, ठीक है। इसके कुछ प्रकार होते हैं। पहला होता है इसमें फोटोट्रोपिज्म। अब तुम सोच रहे हो कि भैया ये फोटोट्रोपिज्म मतलब, फोटो मतलब लाइट, मतलब वो मूवमेंट जो लाइट के कारण हो रहा है, मतलब जिस तरफ लाइट होगा उसी तरफ मूवमेंट होगा, मतलब direction of stimulus is important, right. तो फोटोट्रोपिज्म, फोटो बोला मैंने, फोटोट्रोपिज्म। अगला देखो हाइड्रोट्रोपिज्म। हाइड्रो मतलब होता है वाटर, मतलब पानी का डायरेक्शन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। मैं तुम्हें सब समझाने वाला हूं। जियोट्रोपिज्म, जिसको ग्रेविट्रोपिज्म भी बोला जाता है, जिसमें ग्रेविटी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, गुरुत्वाकर्षण। <laughs> ओके, नेक्स्ट वाला है केमोट्रोपिज्म, जो मैं तुम्हें होमवर्क दूँगा, जिसमें केमिकल एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और एक है थिग्मोट्रोपिज्म जो टच के कारण होता है। सारे समझेंगे, पहले फोटोट्रोपिज्म समझते हैं। देखो फोटोट्रोपिज्म में भी दो प्रकार होते हैं, जो तुम्हारे बुक में दे दिया है, बस मैं तुम्हें बता दे रहा हूं। एक होता है पॉजिटिव फोटोट्रोपिज्म और एक होता है नेगेटिव फोटोट्रोपिज्म। पॉजिटिव फोटोट्रोपिज्म मतलब कि लाइट के तरफ जा रहा है, निगेटिव फोटोट्रोपिज्म मतलब लाइट के अगेंस्ट जा रहा है। सिंपल, देखते हैं। अभी देखो phototropism towards light, search of light. अभी ये जो पेड़ है ये जिस तरफ से लाइट गिर रहा है ना उस तरफ ग्रो करेगा। क्यों? क्योंकि वो लाइट की तलाश कर रहा है। ये हो गया पॉजिटिव फोटोट्रोपिज्म, जिधर से लाइट आ रहा है उस तरफ जा रहा है। लेकिन निगेटिव फोटोट्रोपिज्म में जो इसी प्लांट के जो रूट्स होंगे वो लाइट की तरफ थोड़ी ऊपर जाएँगे, रूट्स तो नीचे जाएँगे सर्च ऑफ वाटर में, तो वो अवे फ्रॉम द लाइट जा रहे हैं। दैट मींस कि ये निगेटिव फोटोट्रोपिज्म है, search of water and minerals के लिए। फोटोट्रोपिज्म पेड़ का ऊपर वाला part, aerial part. Negative phototropism, positive phototropism क्या है? पेड़ का ऊपर वाला पार्ट। निगेटिव फोटोट्रोपिज्म क्या है? पेड़ का नीचे वाला पार्ट जो कि जड़ है, जो पानी के और मिनरल्स के तलाश में नीचे जा रहा है। Towards the light positive, against the light negative phototropism. Simple है, चलो समझते हैं। फोटोट्रोपिज्म को डिफाइन करेंगे, is the phenomenon in which part of the plant show movement in response to light. Positive phototropism को कहेंगे is the phenomenon in which the parts of light show movement in direction of light. और निगेटिव फोटोट्रोपिज्म को कहेंगे is the phenomenon in which part of light show movement opposite to the direction of light. कतई सिंपल। अब बात करते हैं जियोट्रोपिज्म की, जो ग्रेविटी पे बेस्ड होगा। तुम बोलोगे भैया हाइड्रोट्रोपिज्म रह गया, अरे होगा छोटे, अभी सुन।
अभी मान लो कि एक पेड़ था, नॉर्मली ये पेड़ ऐसे ऊपर जाता है, लेकिन मैंने मस्ती मस्ती में क्या किया, इस गमले को ऐसे गिरा दिया। अब जब मैंने इस गमले को गिरा दिया तो भी ये ऐसे थोड़ी ग्रो हो रहा है, तुम समझ रहे हो मेरी बात। जब मैंने गमले को गिरा दिया फिर भी क्या मेरा पेड़ ऐसे ग्रो हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है ऐसे ग्रो, मेरा पेड़ अभी भी इस तरीके से ऊपर जा रहा है धूप के कारण, ठीक है। और ये जो रूट है वो क्या ऐसे जा रहा है, समझ रहे हो? नहीं, वो नीचे की तरफ जा रहा है। कैन यू सी दिस? जो रूट है हमारा वो अभी भी नीचे की तरफ जा रहा है बच्चा, रूट अभी भी नीचे जा रहा है। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी इसको नीचे खींच रही है। Towards the gravity positive gravitropism, away from the gravity negative gravitropism. समझ रहे हो तुम? जियोट्रोपिज्म ये समझ में आ गया। टुवर्ड्स द ग्रेविटी जब होता है, ग्रेविटी के कारण जब मूवमेंट हो रहा है तो उसको हम ग्रेविट्रोपिक मूवमेंट कहते हैं या फिर जियोट्रोपिज्म कहते हैं, ठीक है। ग्रेविटोट क्या बोलते हैं इसको, ग्रेविटोट्रोपिज्म, मैं भूल गया हूं। चलो यहां पे देखो, geotropism is the phenomenon by which stem of the plant grows opposite towards the direction of gravity, ठीक है। जो स्टीम होता है, जो ऊपर वाला पार्ट होता है, ग्रेविटी के अगेंस्ट जाता है, ठीक है, upward, and the roots of the plant grow downward in the direction of gravity. और जो रूट्स है वो नीचे की तरफ जाते हैं टुवर्ड्स द ग्रेविटी, मतलब ग्रेविटी की तरफ जब हो रहा है तो उसको हम क्या बोलते हैं, जियोट्रोपिज्म। इसमें भी पॉजिटिव नेगेटिव है, अगर टुवर्ड्स द ग्रेविटी हो रहा होगा तो पॉजिटिव, और अगेंस्ट द ग्रेविटी हो रहा होगा जो कि ऊपर की तरफ है तो नेगेटिव, जैसे कि स्टीम। चलिए आगे बढ़ते हैं, हाइड्रोट्रोपिज्म। अभी एक बड़ा सा प्यारा सा एक्सपेरिमेंट है इसके लिए, ठीक है, वाटर। अभी इसमें ना कुछ कुछ चीजें भी हैं जो मैं तुम्हें समझाने वाला हूं, ठीक है। तो देखो, एक एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें एक मिट्टी में एक पेड़ लगाया गया और यहाँ पे बिल्कुल सूखा पड़ा है, ज्यादा पानी नहीं, एकदम हल्का सा पानी है, और यहाँ पे एक खड्डा करके क्ले पॉट डाला गया जिसमें पानी डाल दिया गया। अब जो ये रूट है वो नीचे जाने की तरफ पानी के तलाश में वो इस तरफ जाने लगे। अब सोचो तुम, इस अद्भुत से पेड़ के जड़ को पता कैसे चलता है कि भाई इस तरफ पानी है? <laughs> कसम से गजब सा सवाल है ना कि पेड़ के जड़ को पता कैसे चलता है कि इस तरफ पानी है। चलो, तो ये इधर पानी है ना इसलिए इस तरफ जा रहा था, मतलब कि पेड़ के जो जड़े होते हैं वो किस तरफ जाते हैं, पानी की तरफ जाते हैं। एंड दैट इज हाइड्रोट्रोपिज्म. मतलब पेड़ जब पानी की तलाश में मूवमेंट करता है तो उसको हाइड्रोट्रोपिज्म कहते हैं। चलिए, hydrotropism is the phenomenon due to which roots of the plant bend towards the water. अब तुम एक सवाल पूछ सकते हो कि भैया ये नीचे क्यों नहीं जा रहा है, क्योंकि इस ग्रेविटी तो नीचे खींच रही होगी, पानी इधर खींच रहा है। अभी डिसाइड कैसे करेगा बेचारा पेड़, डिसाइड कैसे करेगा मुझे ग्रेविटी की तरफ जाना है जियोट्रोपिज्म, मुझे पानी की तरफ जाना है हाइड्रोट्रोपिज्म, क्या करूं मैं, मर जाऊं, मेरी कोई फीलिंग नहीं है। ए बेटा इसकी फीलिंग है। मुझे बात बताओ, ग्रेवी जियोट्रोपिज्म जो कि ग्रेविटी की तरफ होता है वो क्यों होता है? पानी जो जड़ है पेड़ के वो जमीन के अंदर क्यों जा रहा है? ऑफ कोर्स पानी के तलाश में, पानी के तलाश में जा रहे हैं। और अगर इसको पानी यहीं पे मिल जाएगा तो नीचे क्यों जाएगा?
अच्छा, पानी चाहिए, ग्रेविटी चाहिए पेड़ को बड़ा होने के लिए? ऑफ कोर्स ज्यादा पानी चाहिए ना। तो ग्रेविटी और पानी में पेड़ पानी को प्रेफरेंस देता है क्योंकि उसको ग्रोथ के लिए पानी चाहिए। समझ में आया? इसके पीछे का आंसर ये है। और नीचे भी इसीलिए जा रहा है ना क्योंकि नीचे पानी है, तो अगर ऊपर ही पानी मिल रहा है तो ऊपर ही फैल लेगा, पानी ले लेगा वो। थोड़ा थोड़ा नीचे ऑफकोर्स जाएगा, लेकिन ज्यादा से ज्यादा ऊपर से पानी एब्जॉर्ब कर लेगा। Got it? चलिए, हाइड्रोट्रोपिज्म डिफाइन कर चुका हूं मैं। अब है थिग्मोट्रोपिज्म, बहुत अच्छा है। देखो, एक पेड़ होता है, उसका एक टेंड्रिल होता है जो धीरे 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 ऐसे जहां पे भी टच होता है वहां पे बेंड हो जाता है, और फिर जहां पे टच होता है बेंड हो जाता है, धीरे धीरे ऊपर जाता है। ऐसे वाले पेड़ की बातें हो रही हैं। ये टच पे इसको समझ कैसे आता है कि बेंड होना है? इसी चीज को हम बोलते हैं thigmotropism. Thigmotropism is the growth movement of a stem. ये स्टीम का ग्रोथ मूवमेंट होता है of some plants over a surface influenced by touch of that surface. मतलब सिंपली किसी भी सरफेस पे अगर वो टच करेगा तो वहां पे उसको बेंड होना है, इसको थिग्मोट्रोपिज्म बोलते हैं। टच पे मूवमेंट हो रहा है, समझ रहे हो तुम? एक और है केमोट्रोपिज्म, ये तुम्हारा होमवर्क है, बेसिकली केमिकल से रिलेटेड है, बट तुम्हें इसको सर्च करना है, गूगल करो, बुक में सर्च करो, कहीं भी सर्च करो और नीचे कमेंट करना है, ये मच्छर मुझसे पाप करवाएगा, ये मच्छर क्लास में सुबह से घूम रहा है मेरे, मेरे वर्क स्टेशन के आसपास, ये इसको मरने का मन है तो मेरे गली में आएगी, मगर इसको मैं नहीं मारूंगा, ठीक है, मैं पापी नहीं हूं। सब लोग जिन लोगों ने मेरी बातें सुनी है तक वो लोग एक बार मच्छर लिखेंगे चैट में, मेरे लिए नहीं, बोलना सर मच्छर को बख्श दो, यू आर वेरी गुड। चलो एनिमल्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, प्लांट्स के बारे में हम पढ़ चुके हैं। ए मच्छर तुझा <laughs> ओके, एनिमल्स में हम देखो क्या क्या डिफरेंस बिटवीन है। एनिमल्स के अंदर complex control and coordination system होता है, प्लांट्स के अंदर simple control and coordination system होता है। एनिमल्स के अंदर नर्वस सिस्टम और इंडोक्राइन सिस्टम ऐसे दो होते हैं, पढ़ेंगे हम लोग। इंडोक्राइन सिस्टम मतलब वही जो हार्मोन से कंट्रोल होता है। प्लांट्स के अंदर नर्वस सिस्टम नहीं होता, बट हार्मोन वाला सिस्टम होता है, जो अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं। Specific organs for secretion of hormones, glands होते हैं एनिमल्स के अंदर, यहाँ पे कोई स्पेसिफिक ऑर्गन नहीं होता फॉर सिक्रेशन ऑफ हार्मोन्स। ये डिफरेंस बिटवीन मैं जब नर्वस सिस्टम में ह्यूमंस पढ़ा लूंगा फिर से भी शायद एक बार लूंगा, और अगर मैं नहीं लूं तो वहां पे नोट्स में ऐड कर लेना, ये जरूरी है। आगे बढ़ते हैं, हार्मोन्स। प्लांट्स के अंदर मैंने कहा कि हार्मोन सिस्टम होता है मगर कोई ग्लैंड नहीं होता, मतलब पूरे ही बॉडी में हार्मोन्स घूम रहा है। अब प्लांट के अंदर कौन से हार्मोन्स होते हैं और उनका क्या इंपॉर्टेंस है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। बट एक बात सुन लो, एक ही काम के लिए ऐसा हो सकता है कि दो या दो से ज्यादा हार्मोन्स है, मौजूद है, समझ रहे हो तुम? एक हार्मोन एक से ज्यादा काम भी कर सकता है, ये याद रखना। चलिए, प्लांट के अंदर जो हार्मोन्स होता है उसका नाम है ऑक्सिन्स, गिबरेलिन्स, साइटोकिनिन्स एंड है abscisic acid. Auxins, gibberellins, cytokinins, abscisic acid, A B A कहा जाता है इसको कभी कभी, ए बी एब्सिसिक एसिड, एब्सिसिक से और ए मतलब acid, A B A B कहा जाता है इसको कभी कभी। आगे बढ़ते हैं, पहले हार्मोन्स की बात करते हैं जिसका नाम है ऑक्सिन। ऑक्सिन क्या करता है? ग्रोथ ऑफ स्टीम, जो स्टीम ग्रो कर रहा है ना उसमें हेल्प करता है, फ्रूट के और रूट्स के एक्सेट्रा, मतलब बेसिकली ग्रोथ रिलेटेड हार्मोन है। ओके, गिबरेलिन्स ये भी growth of stem and fruit करता है, लेकिन इसके अलावा एक और काम है इसका। मैंने कहा था ना एक हार्मोन या दो हार्मोन कभी-कभी एक काम भी कर सकते हैं, या फिर एक ही काम के लिए दो हार्मोन्स भी हो सकते हैं। तो gibberellins growth of stem and fruits तो करता ही है, साथ ही साथ breaking the dormancy of buds and seeds. अब तुम बोलोगे भैया ये डॉर्मेंसी मतलब क्या होता है? तो एक जो बीज होता है जब वो जमीन के अंदर जाता है तो वो ग्रो करना स्टार्ट करता है, इसी चीज को हम डॉर्मेंसी कहते हैं। फ्रूट्स के लिए भी हो सकता है ये, राइट। एक, अ, बेसिकली धीरे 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 फ्रूट आ गया बर्ड्स, डॉर्मेंसी इसको कहा जाता है। चलिए दो और हार्मोन्स थे, साइटोकिनिन। साइटोकिनिन जो है growth of plants by cell division, मतलब ये सेल डिवीजन के थ्रू प्लांट को ग्रो करता है। सेल डिवीजन के बारे में हम टेंथ स्टैंडर्ड में ज्यादा अच्छे से समझेंगे। बेसिकली एक सेल से जब दो सेल बनता है उससे और सेल्स बनते हैं, उसको सेल डिवीजन कहते हैं। प्रेजेंट मोर इन सीड्स, ये ज्यादा साइटोकिनिन्स सीड्स में होता है और फ्रूट्स में होता है, और ये फंक्शनिंग ऑफ स्टोमेटा को भी कंट्रोल करता है, और ये भी डॉर्मेंसी ऑफ सीड को कुछ हद तक कंट्रोल करता है। समझ रहे हो, मतलब डॉर्मेंसी में हेल्प करता है सिंपली। तो present more in seeds and fruit, क्योंकि वहां पे सेल डिवीजन की ज्यादा जरूरत है, और इसकी फंक्शनिंग ऑफ स्टोमेटा जो होता है, पेड़ का जो स्टोमेटा होता है जिसके बारे में पढ़ चुके प्रीवियस लेक्चर्स में, उसमें भी ये हेल्प करता है। Opening and closing of stomata, किस तरीके से स्टोमेटा से कोई भी चीज लूज होगा डिफ्यूजन में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Abscisic acid inhibits the growth, stops. अभी तक हमने जितने हार्मोन्स पढ़े ऊपर, ठीक है, वो सारे ग्रोथ में हेल्प कर रहे थे, लेकिन जो एब्सिसिक एसिड होता है वो ग्रोथ को रोकता है, इनहिबिटर है, समझ रहे हो, इनहिबिट्स द ग्रोथ, स्टॉप कर देता है। कंट्रोल्स फॉलिंग ऑफ लीव्स, मैंने कहा था ना कि पेड़ को कैसे समझ में आता है कि उसके पत्तों को गिरना है, तो ये कंट्रोल करता है falling of leaves, abscisic acid. Functioning of stomata, stomata के फंक्शनिंग में भी हेल्प करता है, और प्रमोट्स डॉर्मेंसी ऑफ सीड, ये भी डॉर्मेंसी ऑफ सीड में थोड़ी सी हेल्प करता है। यहां तक सारी चीजें क्लियर है? आई रियली होप कि तुम्हें समझ में आ गया होगा। कुछ क्वेश्चंस है। The movement is coordinated by hormones, chemical, both, none. तुम्हें कमेंट में आंसर बताना है। ऑक्सिन हेल्प्स इन सूट, जो भी यहाँ पे ऑप्शन है उसके हिसाब से जो सही आंसर होगा उसको तुम्हें आंसर बताना है कमेंट्स में। अगला क्वेश्चन है साइटोकिनिन्स हेल्प इन, तुम्हें नीचे कमेंट्स में आंसर बना, बताना है। और अगला सवाल है which of the following are growth inhibitor, मतलब इनमें से कौन सा ग्रोथ इनहिबिटर है, आपको इसको भी कमेंट में बताना है। और यहाँ पे आठ क्वेश्चंस होते हैं खत्म, जो मैं आपसे पूछना चाहता था। स्टूडेंट्स, एक प्यारी सी बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। जब मैं छोटा था तो मुझे गाइड करने वाला, मुझे हेल्प करने वाला कोई नहीं था, और ना तो ऐसा कोई यूट्यूब चैनल था जो अच्छे से पढ़ाता था। मैं इसमें से जितना हो पाता है मैं वो करता हूं, सच में अपना टाइम, पैसा, एनर्जी सारी चीजें लगा रहा हूं, और रिटर्न में कभी तुम्हें सामने आकर के दिखा दूंगा कि कुछ भी नहीं आता, निग्लिजिबल। मतलब अगर आज तक मैंने यूट्यूब में पांच लाख रुपए लगाए हैं तो मान लो कि मैंने आज तक यूट्यूब से खाली अस्सी से नब्बे हजार रुपए कमाए हैं।
आप समझ रहे बात, इसमें कोई झूठ नहीं है, सच। अब मैं नहीं चाहता कि कोई और मेरा स्टूडेंट, कोई और मेरा सुपर लर्नर, ठीक है, कोई मेरा छोटा भाई, मेरी कोई छोटी बहन इस चीज को लेकर के स्ट्रगल करे। तो अगर आप वो हो, मेरी बात ध्यान से सुनना, जिसको लगता है कि हाँ मुझे डिसीजंस लेने में गड़बड़ होता है और मुझे कोई सही से गाइड करने वाला नहीं है अपना बोल करके, और मुझसे क्रॉस क्वेश्चन करने वाला नहीं है कोई, मतलब अगर मैं उसके जाकर भी कुछ बताता हूं, अपनी कोई फीलिंग बताता हूं, अपने कोई प्रॉब्लम बताता हूं, तो मुझे ये ना बोले अबे तू चूतिया ये इसीलिए तो ये झेल रहा है, समझ रहे हो? ऐसा अगर तुम, तुम्हारे लाइफ में कोई नहीं है तो तुम्हारा भाई है। एंड फॉर दैट पर्पज, ये सबके लिए नहीं है, ये कुछ लोगों के लिए है। मैं लेकर के आया मेरा Personal Mentorship Program. प्लीज समझो ये पैसे कमाने के लिए नहीं है, बाकी तुम्हारी सोच, तुम्हें जो सोचना सोच सकते हो, ठीक है। अंत तक देख लो, तुम्हें समझ आ जाएगा कि पैसे नहीं कमा रहा मैं इससे। यहां पे मैं आपको अपना पर्सनल नंबर शेयर करूंगा in mentorship program, dedicated study planner बनाने में हेल्प करूंगा, career guidance, one to one discussion on your problems, improvement report and much more. ये सब तो नाम के लिए लिखा हुआ है, ठीक है। यहां पे मैं कोई भी चीज पढ़ाने वाला नहीं हूं तुम्हें, कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ाया जाएगा, कोई एकेडमिक्स नहीं पढ़ाया जाएगा, लेकिन तुम्हें उसके अलावा सब ज्ञान जो जरूरी है आगे जिंदगी में, वो सब मैंने जितना भी सीखा है सब कुछ शेयर करूंगा रेगुलर बेसिस पे। तुम लोगों के एक अलग से ग्रुप है जिसको तुम ज्वाइन कर सकते हो एंड मच मोर। ये सारी चीजें तो ऐसे कुछ पॉइंट्स लिखे कि हाँ कुछ तो दिखना चाहिए ना, मच मोर। जो स्टार्टिंग में मैंने कहा ना कि अगर तुम वो हो जो स्ट्रगल कर रहा है, कोई गाइड करने वाला नहीं है, तो ये प्रोग्राम तुम्हारे लिए है। वैसे तो मैंने इसका सोचा था मंथली 199, फिर मैंने रिड्यूस कर दिया मंथली 99। फिर मैंने सोचा कि क्या मैं ये पैसे कमाने के लिए कर रहा हूं, कैसे एक नाइन्थ टेंथ का बच्चा अफोर्ड करेगा मंथली 99, घर वाले नहीं देंगे तो, इसलिए मैंने इसको साल भर का 99 कर दिया, साल भर का 99। अब ये कोई भी अफोर्ड कर सकता है, मैं जानता हूं, anyone can afford this, साल भर का 99, और मुझे रिटर्न में कुछ नहीं मिलेगा अगर मैं आपको साल भर 99 रुपीज में सब कुछ दे रहा हूं मेरा, तो सच कह रहा हूं। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक रहेगा पर्सनल मेंटोरशिप का, ज्वाइन करने के लिए आपको Discount Code यूज करना है WINNER, जिससे आपका 99 रुपीज हो जाएगा। एक बार आप पे करोगे, दोबारा जब आप रिफंड मांगोगे, एक साल में आपको कभी भी रिफंड मिल जाएगा। एक साल में जब रिफंड मांगोगे तब, 11 महीने होने के बाद बोलोगे मुझे रिफंड चाहिए, ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। 12 महीना खत्म हो रहा है, लास्ट दिन तो बोलोगे ना मुझे रिफंड चाहिए, ले लो। 12 महीने खत्म होने के बाद भी आके बोल देना रिफंड चाहिए, ले लो 99 रुपीज, कोई दिक्कत नहीं है। तुम बहुत कुछ सीख लोगे, ठीक है। कोई ऐसा नहीं बचेगा जो रिफंड मांगने आएगा, मैं जानता हूं जितना मैं सिखाऊंगा उसके मुकाबले। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, ज्वाइन कर लेना। पेमेंट करने के बाद थोड़ी देर रुकना, क्योंकि आप कुछ एक वेब पेज पे डायरेक्ट हो जाओगे, कुछ इंफॉर्मेशन शेयर किया जाएगा वहां पे, और उसके बाद आपको आगे के स्टेप समझ में आ जाएंगे। और अगर आप नहीं हो पाते हो तो मेरा कॉल आपको 24 टू 48 आवर्स के अंदर आ जाएगा, ठीक है। नंबर, नाम सब सही से डालना, अपने पेरेंट्स से बात करके लेना, ठीक है। मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ in my Personal Mentorship Program. अगर आप आ रहे हो तो प्लीज कमेंट में लिख देना यस कोई मिल गया मुझे गाइड करने वाला। अगर इस चैनल पर नए हो, वीडियो अच्छा लगा होगा तो शेयर करना, लाइक करके अपनी अटेंडेंस लगा देना, Subscribe to the channel and अगला वीडियो बहुत जल्द आ रहा है। Thank you so much, happy learning.